Hi guys, welcome to Creating WEALTH. तो आज हम बात करेंगे ग्रेविटा इंडिया एंड सियाराम सिल्क के क्वार्टर थर्ड के रिजल्ट्स के बारे में, किस तरीके से उनके जो है रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं और आगे आपको किस तरीके का बिहेवियर जो है स्टॉक्स पे देखने को मिल सकता है। तो पहले अगर बात करें ग्रेविटा इंडिया की, तो रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आते हुए दिखे हैं इस कंपनी के, और इन्होंने जिस तरीके से अपने बिजनेसेस जो हैं बढ़ाए हैं, काफ़ी जो है सेगमेंट्स जो हैं इन्होंने जो नए नए सेगमेंट्स जो ओपन किए हैं, वहाँ से भी जो है एक अच्छी खासी परफॉर्मेंस जो है धीरे धीरे करके बढ़ती हुई दिख रही है। यहाँ पे अगर बात करें इनकम की, ईयर ऑन ईयर इनकम जो है बढ़ती हुई दिख रही है, क्वार्टर क्वार्टर भी जो है इनकम जो है बढ़ती हुई दिख रही है, नाइन मंथ और नाइन मंथ के हिसाब से भी जो है इनकम इनकी जो है बढ़ती हुई दिख रही है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही है। और अगर प्रॉफिटेबिलिटी की भी अगर बात करें तो प्रॉफिटेबिलिटी में भी जो है शानदार इजाफा देखने को मिल रहा है। तो पिछले साल इस क्वार्टर में करीब सोलह करोड़ के आसपास का जो है प्रॉफिट था, तो इस बार देखेंगे तो अब इकतालीस करोड़ का प्रॉफिट जो है होता हुआ दिखा है। वहां से तो जो है शानदार प्रॉफिट जो है मल्टीफोल्ड प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखा है year on year, quarter on quarter भी प्रॉफिट जो है बढ़ता हुआ दिखा है। एंड, uh, नाइन मंथ और नाइन मंथ देखेंगे तो ट्रिपल डिजिट से कंपनी जो है थ्री डिजिट वो डबल डिजिट से जो है कंपनी ट्रिपल डिजिट के अंदर जो है प्रॉफिट लेके आते हुए दिख रही है। पिछले साल अगर पूरे साल की अगर बात करेंगे तो 56 सीआर के आसपास का जो है प्रॉफिट था, तो अभी देखेंगे तो अभी तक ही जो है इसने करीब करीब 102 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट तो जमा कर दिया है। तो मुझे लग रहा है करीब करीब ये कंपनी जो है डेढ़ सौ करोड़ का प्रॉफिट करती हुई दिखेगी। मतलब प्रॉफिट में भी अगर आप देखेंगे तो तीन गुना जो है डबल दो गुना जो है प्रॉफिट जो है बढ़ता हुआ दिखेगा इसका। कहाँ छप्पन करोड़ से प्रॉफिट जो है सीधे आपको डेढ़ सौ करोड़ के आसपास का जो है देखने को आपको मिल सकता है दो हज़ार बाईस के अंदर। जबरदस्त जो है परफॉर्मेंस ये कंपनी जो है दिखाती हुई नजर आ रही है और मल्टीफोल्ड प्रॉफिट भी जो है करते हुए नजर आ रही है, जिस तरीके से ये अपने बिजनेस को जो है उड़ान दे रहे हैं। यहाँ पे अगर बात करा जाए तो लेड का सेगमेंट भी year on year better perform किया है, एल्यूमिनियम वाला सेगमेंट भी जो है बेटर परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है, प्लास्टिक वाला सेगमेंट भी आप देखेंगे तो पिछले साल लॉस में था तो अब प्रॉफिट में आता हुआ दिख रहा है। टर्न की प्रोजेक्ट भी पिछले साल जो है ये सेगमेंट भी लॉस में था तो अब ये भी जो है प्रॉफिट में आता हुआ दिख रहा है। तो अच्छा खासा जो है इनका एक चारों के चारों सेगमेंट से जो है बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। ये कहीं ना कहीं जो है ये इस स्टॉक को जो है आगे दम दिखाते हुए नजर आएंगी और कहीं ना कहीं इनमें जो है और उड़ान जो है इस स्टॉक के अंदर आप देखेंगे आने वाले टाइम में आपको देखने को मिलेगी। बात करें स्टॉक के चार्ट पैटर्न की, बहुत ही शानदार जो है चार्ट पैटर्न बन रहा है। दो हज़ार इक्कीस के जनवरी के महीने में आप देखेंगे तो हर जगह जो है आपको गिरावट का माहौल देखने को मिलेगा और इस स्टॉक के अंदर देखेंगे तो ये स्टॉक अभी भी जो है ग्रीन रेंज में जो है खड़ा हुआ है और अपने बुलिश ट्रेंड के अंदर जो है स्टॉक अभी भी ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे अगर बात करें तो स्टॉक का जो लो था दो हज़ार इक्कीस के अंदर सेवेंटी फाइव, हाई इसने जो लगाया है वो लगाया करीब थ्री हंड्रेड रुपीज के आसपास का। अब थ्री हंड्रेड रुपीज का ही मेरे हिसाब से जो है स्टॉप लॉस इसमें जो है लगना चाहिए। थ्री हंड्रेड के स्टॉप लॉस के साथ में स्टॉक को जो है बाई किया जा सकता है। जिस तरीके से अब ये निकलने की कोशिश कर रहा है, कहीं ना कहीं तीन सौ अस्सी और चार सौ रुपये के आसपास तक जो है ये स्टॉक आपको पहुंचता हुआ दिखेगा आने वाले एक दो महीने के अंदर, और पॉसिबिलिटी हो भी सकती है कि ये आपको जो है फरवरी फरवरी के महीने के अंदर ही जो है आपको चार सौ रुपये के आसपास जो है ट्रेड करता हुआ मिले। स्टॉक में दमदारी है, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों के लिए जो है स्टॉक को लिया जा सकता है। सियाराम सिल्क की अगर बात करें तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। सियाराम सिल्क की अगर बात करेंगे तो इनकम इनकी भी जो है बढ़ती हुई दिखी है year on year, quarter on quarter basis पे, नाइन मंथ और नाइन मंथ बेसिस पे भी देखेंगे तो इनकम में जो है शानदार इजाफा देखने को मिल रहा है। और कंपनी की अगर प्रॉफिटेबिलिटी की अगर बात करी जाएगी तो शानदार प्रॉफिट जो है कंपनी दिखाती हुई नजर आ रही है year on year and quarter on quarter के हिसाब से। और पिछले साल तो अगर नौ महीने की अगर बात करी जाएगी तो कंपनी जो है लॉस में थी, तो वहां से तो देखेंगे तो जबरदस्त जो है इसने प्रॉफिट पोस्ट किया है इस बार एंड इन नौ महीने के अंदर। एंड साथ के साथ आप देखेंगे तो होल जो है ईयर पिछले साल इनका जो है स्टॉक जो है करीब करीब आप देखेंगे तो 351 लाख जो है इन्होंने जो है कंप्लीटली जो है कमाया था। तो वहां से तो देखेंगे तो जबरदस्त 134 करोड़ जो है कंपनी अब तक जो है कमा चुकी है। बेहतरीन जो है रिटर्न इसने देखा है। अब लेकिन ऐसे स्टॉक्स में मोस्टली होता क्या है कि ये जिस तरीके से जो ये प्रॉफिट जो करते हुए नजर आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये प्रॉफिट जो है ईयर ऑन ईयर में आने वाले 2022 में अभी जो है ये दिखाएंगे करीब करीब 150, 140, 145 करोड़ का प्रॉफिट, और फिर अगले 2023 के अंदर फिर कितना प्रॉफिट आएगा, तो कहीं ना कहीं फिर वो उतना मैनेज नहीं हो पाता और वो कहीं ना कहीं उतना मैनेज ना हो पाने की वजह से स्टॉक में फिर से जो है डाउनफॉल आना लग जाता है। तो मेरे हिसाब से तो जो है वो कंपनियां अच्छी हैं जो धीरे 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 करके जो है अपने प्रॉफिट को जो है इंक्रीज करती हैं ईयर ऑन ईयर, और जिनके रेवेन्यू भी जो है धीरे धीरे करके जो है इंक्रीज होते हैं। हालांकि टर्न अराउंड स्टोरी इस स्टॉक के अंदर अच्छी बन रही है, स्टॉप लॉस के साथ में बने रह सकते हैं। क्या पता जो है ये आगे इसको रिटर्न कराते हुए नजर आए, वो ज्यादा ही जो है ये सॉलिड काम होगा। तो यहाँ पे अगर बात करें चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप चार्ट पैटर्न इसका अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो है स्टॉक भी एक अच्छी खासी जो है एरिया में जो है इस समय पे अभी ट्रेड कर रहा है। और हालांकि इसने अपने लाइफ टाइम हाई को तो अभी तक अचीव नहीं किया है, जो लाइफ टाइम हाई इसका करीब आठ सौ रुपये के आसपास का है। 2021 में इसका लो करीब एक सौ पिचासी रुपये के आसपास का था एंड हाई इसने जो बनाया करीब पाँच सौ पंद्रह रुपये के आसपास। स्टॉक अभी भी देखेंगे तो अपने बुलिश ट्रेंड में ही जो है अभी टिका हुआ है, यहाँ पे बिल्कुल जो है लिया जा सकता है। और एक नीचे स्टॉप लॉस आपको लगा के चलना है थ्री एट्टी फाइव रुपीज़ का। थ्री एट्टी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस अच्छा काम करता हुआ दिखेगा इस स्टॉक के लिए, जिस तरीके के रिजल्ट आए हैं और जिस तरीके से आगे जो है इसका परफॉर्मेंस आता हुआ दिखेगा। सेक्टर भी काफ़ी अच्छा खासा जो है काम कर रहा है और आगे गवर्नमेंट भी जो है इसको सपोर्ट कर रही है इस सेक्टर को, तो मेरे हिसाब से जो है बने रहना चाहिए इस स्टॉक के अंदर। आने वाले टाइम में जो है आप और इसमें जो है गति देखते हुए नजर आएगा आपको। दोनों के दोनों stocks long term short term दोनों के लिए जो है परफॉर्म करते हुए दिखेंगे। आप जो है फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं, अपनी आपने जो अगर बाइंग कर रखी है तो आप उसको जो है रिटेन भी कर सकते हैं। ये आगे जो है आपको बेटर परफॉर्म करते हुए दिखेंगे दोनों के दोनों स्टॉक्स, दोनों के रिजल्ट अच्छे आते हुए दिख रहे हैं, गुड क्वालिटी के स्टॉक्स हैं।
अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you.